हाय स्टूडेंट, कैसे हैं आप? My name is Vidyasagar Srivastava. देखो स्टूडेंट, आज हमने इसमें लिया हुआ है UPSSSC PET exam 2022 का सिलेबस और EXAM PATTERN, जिसमें मार्किंग स्कीम भी शामिल होगी। ठीक है, और इसमें हम लोग सब्जेक्ट देखेंगे क्रम से। और पहला हमारा सब्जेक्ट है इंडियन हिस्ट्री यानी भारतीय इतिहास। इसमें सिंधु घाटी की सभ्यता, वैदिक संस्कृत, बौद्ध धर्म और गौ-, गौतम बुद्ध की जीवनी और उनकी शिक्षाएँ, जैन धर्म और महावीर स्वामी की जीवनी और उनकी शिक्षाएँ, मौर्य वंश, सम्राट अशोक, गुप्त वंश, समुद्रगुप्त और चंद्रगुप्त द्वितीय, हर्षवर्धन, राजपूत काल, सल्तनत काल, मुगल साम्राज्य, मराठा, ब्रिटिश राज्य का अभ्युदय एवं प्रथम स्वतंत्रता संग्राम, ब्रिटिश राज्य का सामाजिक और आर्थिक प्रभाव। इन सब में से मिला के पाँच क्वेश्चन आएँगे स्टूडेंट, और सब एक एक नंबर के होंगे। और ये को-, जो इसमें सिलेबस माना जाएगा वो nine to tenth, nine to twelve N C E R T का होगा। ठीक है, दूसरा टॉपिक भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, ये भी इतिहास का ही भाग है लेकिन इसको अलग से पढ़ते हैं। और इंडियन नेशनल मूवमेंट, इसमें स्वाधीनता आंदोलन के प्रारंभिक वर्ष, स्वदेशी तथा सविनय अवज्ञा आंदोलन, महात्मा गांधी तथा अन्य नेताओं की भूमिका, क्रांतिकारी आंदोलन तथा उग्र राष्ट्रवाद का उदय, विधायी संशोधन तथा ब्रिटिश इंडिया एक्ट 1935, भारत छोड़ो आंदोलन, आज़ाद हिंद फौज, नेताजी सुभाष चंद्र बोस। इस पर मिलाकर के पाँच क्वेश्चन आएँगे। Syllabus nine to twelve N C E R T होगा। ठीक है, भूगोल के बारे में देखें स्टूडेंट, जाग्रफी, भारत एवं विश्व का भौतिक भूगोल, नदियां और नदियां, नदियों की घाटी, भूजल संसाधन, पर्वत, पहाड़ियां, हिमनद, मरुस्थल और शुष्क क्षेत्र, वन, खनिज संसाधन विशेषकर भारत में, भारत एवं विश्व का राजनैतिक भूगोल, जलवायु और मौसम, टाइम जोन, जनसंख्या परिवर्तन एवं प्रवास। ठीक है, इस पर पाँच क्वेश्चन आएँगे, सब एक एक नंबर के, और ये सब N C E R T based syllabus होगा। ठीक है, इन भारतीय अर्थव्यवस्था, इंडियन इकोनॉमी, ठीक है। भारतीय अर्थव्यवस्था उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ इक्यानवे, योजना आयोग और पंचवर्षीय योजनाएँ, मिश्रित अर्थव्यवस्था का विकास, निजी एवं सार्वजनिक क्षेत्र, हरित क्रांति, दुग्ध विकास एवं ऑपरेशन फ्लड, बैंकों का राष्ट्रीयकरण तथा सुधार, वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में आर्थिक सुधार और उसके बाद की अर्थव्यवस्था, वर्ष 2014 के पश्चात के आर्थिक सुधार, कृषि सुधार, ढांचागत सुधार, श्रम सुधार, आर्थिक सुधार और जीएसटी से क्वेश्चन आएँगे। इससे मिला करके पाँच क्वेश्चन होंगे, सब एक एक नंबर के होंगे और syllabus nine to twelve NCERT based होगा, ठीक है। इसके बाद भारतीय संविधान और लोक प्रशासन, इससे भी पाँच क्वेश्चन आएँगे, सब एक एक नंबर के होंगे। Syllabus NCERT based nine to twelve होगा। इसमें क्या क्या मेन बातें हैं, भारतीय संविधान और भारतीय संविधान की मुख्य विशेषताएँ, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, मौलिक अधिकार एवं कर्तव्य, संसदीय प्रणाली, संसदीय प्रणाली, संघ एवं केंद्र शासित प्रदेश, केंद्र राज्य संबंध, न्यायिक ढांचा, सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय, जिला प्रशासन, स्थानीय निकाय और पंचायती राज संस्थाएँ, ठीक। इनसे मिलाकर के पाँच क्वेश्चन आएँगे, वो हमने बता दिए, सब NCERT nine to twelve based है। इसके बाद आएगा हमारा जनरल साइंस, इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो तीनों आएगी, यानी प्रारंभिक भौतिक विज्ञान, प्रारंभिक रसायन विज्ञान और प्रारंभिक जीव विज्ञान। तो इनके भी general question nine to twelve आप एनसीईआरटी बेस्ड समझेंगे, syllabus NCERT based nine to twelve है, ठीक है। प्रारंभिक अंक गणित, इसमें देखिए स्टूडेंट, पूर्ण संख्या, भिन्न तथा दशमलव, प्रतिशतता, साधारण अंक गणितीय समीकरण, वर्ग एवं वर्गमूल, घातांक एवं घात, औसत, ठीक है। इनसे मिला के पाँच क्वेश्चन है, सब एक एक नंबर के हैं। सिलेबस एनसीईआरटी बेस्ड है, तो एनसीईआरटी में ये टॉपिक नाइन से लेकर ट्वेल्व की जिन कक्षाओं में पढ़ रहे होंगे वहाँ से आप इनको स्टडी करेंगे, ज़्यादा सफलता मिलेगी, ठीक है। सामान्य हिंदी, हिंदी में संधि, विलोम, पर्यायवाची, वाक्यांशों के लिए एक शब्द, लिंग, संस्कृत भिन्नात्मक शब्द, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, सामान्य अशुद्धियाँ, लेखक और रचनाएँ, गद्य और पद्य के, और ये सभी एनसीईआरटी के अंदर होंगे। एनसीईआरटी नाइन टू ट्वेल्व के अंदर जो पढ़ाए जाते होंगे उन्हीं से संबंधित होंगे, ठीक है।
जनरल इंग्लिश में ग्रामर इंग्लिश का आएगा और अपठित गद्यांश यानी अनसीन पैसेज पर आधारित क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। इसके बाद ये भी पाँच नंबर का होगा और सभी एक एक नंबर के क्वेश्चन होंगे, सब NCERT based nine to twelve syllabus पर होंगे, ठीक है। इसके बाद समसामयिकी करेंट अफेयर्स, इसमें भारत और विश्व का आएगा करेंट अफेयर्स, तत्काल घटनाएं जो साल भर में घटी होंगी या कुछ उससे पहले घट गई होंगी पर उनकी इम्पोर्टेंस आज भी होगी, ऐसी घटनाएं आएंगी। करेंट अफेयर के दस क्वेश्चन इसमें होंगे, ठीक है, सब एक एक नंबर के। इसके बाद देखिए लॉजिक एंड रीजनिंग, बृहत और लघु होगा, क्रम एंड रैंकिंग होगी, संबंध होंगे, समूह से भिन्न को अलग करना, कैलेंडर और घड़ी होगी, कारण और प्रभाव होगा, कोडिंग और डिकोडिंग, संख्या और अक्षर के होंगे, भिन्नात्मक तर्क और कथन विश्लेषण एवं निर्णय होंगे, ठीक है। इन पर भी पांच क्वेश्चन आएंगे और सब एक एक नंबर के होंगे, ठीक है। सामान्य जागरूकता, जनरल अवेयरनेस, भारत के पड़ोसी देश, देश, राजधानी और मुद्रा, भारत के राज्य और केंद्र शासित प्रदेश, भारतीय संसद, राज्यसभा, लोकसभा, विधानसभा, विधान परिषद, राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय दिवस, विश्व संगठन एवं उनके मुख्यालय, भारतीय पर्यटन स्थल, भारत की कला एवं संस्कृति, भारत एवं विश्व के खेल, अंतर्राष्ट्रीय अनुसंधान संगठन, प्रसिद्ध पुस्तकें और लेखक, पुरस्कार और विजेता, जलवायु परिवर्तन एवं पर्यावरण, ठीक है। अपठित हिंदी गद्यांश का विवेचन और विश्लेषण, इस पर दो गद्यांश होंगे, इस पे प्रत्येक से पाँच पाँच प्रश्न होंगे, दस नंबर का होगा। ग्राफ की व्याख्या, ग्राफ वाले में पाई ग्राफ होगा, दंड चित्र होगा, ठीक है, ये सब जो ग्राफ पढ़ाए जाते हैं तीन चार तरह सभी होंगे। इनमें इनमें से कोई दो ग्राफ होंगे, दो पर पाँच पाँच प्रत्येक से प्रश्न होंगे, तो यानी दस नंबर का ये भी होगा, ठीक है। तालिका की व्याख्या एवं विश्लेषण, तो दो तालिकाएं होंगी, टेबल बने होंगे, टेबल के आधार पर रिजल्ट निकालेंगे और इसमें भी प्रत्येक टेबल से पाँच पाँच क्वेश्चन होंगे, सब दस नंबर के होंगे, ठीक है। इस तरह टोटल सौ नंबर का पेपर होगा, सौ क्वेश्चन होंगे, ठीक है।
अब परीक्षा का जो पैटर्न है वो कैसा होगा? परीक्षा ऑफलाइन होगी, ठीक है। पेट प्रारंभिक परीक्षा 100 अंकों की यानी 100 प्रश्नों की होगी, यानी 100 अंक होंगे, सब एक एक नंबर के होंगे। परीक्षा का समय 2 घंटे यानी 120 मिनट होगा। क्रम संख्या 1 से 9 पर अंकित शैक्षणिक विषयों से संबंधित प्रश्नों की कठिनाई का स्तर, डिफ़िकल्टी लेवल, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद एनसीईआरटी द्वारा निर्धारित सेकेंडरी सीनियर सेकेंडरी स्तर का होगा, वो हम पहले ही बता चुके हैं। परीक्षा का प्रकार वस्तुनि वस्तुनिष्ठ होगा, ठीक है, बहुविकल्पीय प्रश्नों पर आधारित होगा। निगेटिव मार्किंग, प्रत्येक गलत उत्तर हेतु एक बटे चार अंक की कटौती की जाएगी। अगर आपका अंक क्वेश्चन आप गलत भर देते हैं तो इसमें से एक अंक की कटौती होगी। तो जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे उनमें चार विकल्प होंगे, उसमें से एक सही होगा, ठीक है। ओके स्टूडेंट, हमारा चैनल देखते रहिए, लाइक और सब्सक्राइब करिए ताकि हम उत्साहित होकर आपके लिए और वीडियो डालें। आगे हम इसके पिछले पिछले वर्षों के पेपर भी अपलोड करेंगे। Okay student, good day.